तो आज है दे थ्री रंडिया का और हम लोग जा रहे हैं तो आज है दे थ्री और आज हम लोग जीट करने वाले हैं वर्ल अस्मॉलेश रिभा आईलेंड तो मैं हूं विश्णू और यह मेरे दोस्त मंतोस और आज हम लोग अभी गवार्टिया स्टेशन कुछ दिर पहले ही उतरे हैं त्रेंड से और यहां से राउंड वन किलोमेटर है वन या वन वन और हाफ किलोमेटर है वाकिंग डिस्टेंस आप और वर्ल्ड श्मॉनेश रिवर रिवर आइलेंड और आपको यहां से वहां से इलती है जो कि आपको आइलेंड तक ले जाएगी और ठेरी का कॉस्ट है राउंड 28-30 रुफी हेलो फ्रेंड्स हम लोग पुछ देर पहले ठेरी पकरने के लिए उमानन्दा घाथ के पास जया हुए थे लेकिन आज ठेरी बंध है इसके कारण से हम लोग अल्टरनेटिव पकड़ने वाले हैं यह राउंड 1.5 किलोमेटर उमानन्दा घाट से आपको राइट साइड के लिए अस्टेट फरोड बढ़ना पड़ेगा उमानन्दा घाट से राइट साइड ले लेना है निकल निकलने के साथ ही और 1.5 किलोमेटर आपको वार्किंग दिच्टेंज है या टो आप बस भी ले सकते हैं और बस भी ले सकते हैं इसके लिए ने तरफ प्यास दोड नहीं हो अब देख सकते हैं यहां से हम दोग लेंगे और आपको अप्डेट करते रहेंगे यह टिकेट काउंटर आप यहां से टिकेट लेंगे और उसके बाद हम बताएंगे आपको कितना फेयर परा क्या क्या रहा है दोस्तो हम दोग रोपे ले चुके हैं इसका फेयर जो है वो 150 रूपीज है दोनों साइड का और हम दोग उमाननना टेंपल के ऊपर चिनाएंगे आज उमाननना बंद है तो पानी का बहाँ बहुत ही ज्यादा है अभी हम लोग यहां से निकलेंगे और हम दोग नेमनना टेब सामयाँ देख सकते हैं यह जो आइलेंड है वर्ल्ड तर सबसे चोटा आइलेंड है रिवारागे दोगोर सकता है यही ओननननना टेंपल है ठीक है अधिक है अधिक हम लोग पानी के चश्ट उपर से निकल रह रहे है और यह जो ड़ लग रहा है इनका आप देखें तो हम पानी के चश्ट मीचे है और बस किसी तरह जीदेद दीरे कहें कि हम बढ़र रहे हैं एक इसकेड़ी एरवेंचर है यह आप लिकी नीचे सिर पानी के बरंकुत्रा नादी और कुछ भी मिनी है तो हम दो बहुत हम से होते हुए हम दो निकलेंगे बहुत मी अराम से और बढ़ आपी आप लिए तरह जाता है तो अगल लग रहा है तो यहां देखिये के इस दर का भी सीना दो सकते हैं यह हमारा वर्ल्ड का सब सीच खूता रिवर आइलेंड हम दो रोग ले जान श्कर लिए हैं तो इधर से भी अच्छा राता यहां से उपर से भी विउ आपक बहुत तीज है और यह बहुत है लोगों को डल लग रहा है इस रोपो के चलने में और यह दो के फानी का बहाव आप देख सकते हैं यह चोटा आइलेंड क्या है यह यह होना नंदा है ना की अगर यह ऊपर तक भर जाता है तो हम लोग मालते हैं कि पानी का बहुत है है और लोग रेकमिंट नहीं करके चाना ना वैजरा साथी सब लोगों को रोके कितिरू है, सब लोगों को पटिपरी, हम लोग बहुत ही पेशेंस के साथ जा रहे हैं, रोके कितिरू, बहुत अलग अदवेंचर है, बाद मैं हाई रिकमेंट पर दूगा एगदम आई हैं, यहां पर रोको आद मजा लेजिए, आपको कुछ अलग पानी है अगर आप नीचे देखें तो आप पानी है अगर आप नीचे देखें तो आप कोड़र के माई हारत करा हम देखें और यह पे हमारा टेमपल यह इस लोकेशन त्यों है कुनाननदा टेमपल है यह दिवर आईलेंड में यह तेमपल बहुत ही फेमस है दोस्तों काफी फेमस है और नामी है अपने जानते हैं इसे कर दो आप रहे हैं और यह थोरा सा व्परम दो काफी है काफी लिस्क दोगा है दोस्तो अगर आटको दढ़ दढ़ दढ़ा है तो नहीं आए ठीक है, अगर आटको अगर अधर से घंड़ दढ़ आए तो आप गोड़ी में लिए बुर्ट जादा सेफ दिखेंगा दोस्तो आपको पर यह देखिना सामने से एक और आ रही है हमारे रोपवे लोग टीम आ रही है वहारा से रोपवे के टीम है वो शायद अपनी ही टीम है और वो शायद नहीं उसमें भी लोग है और वो आने वाली है उदर से रोपवे आने का रास्ता है यह पूरा ब्रॉम्पुत्त्रा नदी है यह हमारा ऐलुनाचर प्रदेश से होकर आता है इतर प्रभार शनी होते वे बारिश होती है बारिश होने हाट सहारा कस्त्त हां पुποιेट तरा निर्मान कर दिन और यह नहीं सरे और ले अक्कानम को कि अवाल आपी और प्राइण हां थाल प्राइण बुद जो हो ले छेवन नहीं हो लेख को में तुरा गली में घगा जो फिख सम्नाध रहा है यह बनास तहीं है और आप पेड़ इसा लेटा उख पनास तुरसा कि यहां मेहां अगर को दर लगता है बिल्कु मत लाइए प्रिकी चिली में ये तोरा सा अलग एडवेंचर है और रिस्की है और रिस्की है कैसे तो हो नहीं कि अभी तब 5 मिनत 45 शेकंड हुए है और अभी हम लोग इसी बाने मुझे लगता है कि साफ मिनत के आसबास ही जो है ज्यूरोकवि का इस्टैंस था तो ही कि अकि गम्राइका दिस्टैंस प्रेशली तो होगें कि अधाए है वह बती कैना नहीं के लिजोग देते हुए हैंकि आए ही है-कि जैर थे साथ लिए मृट शूक है रिखिषू वह है९ह हुआ है देन कि लोग और ठीक है और ऐा कि घ अगर बारीज का मौशम रहता तो शायद और भी ज्यादा दल लगता तो काफी बच्चे भी हैं यहां कर दिखा दो इतने लोग है और लोग भी काफी डरे हुए है विष्णमाई कासा लग राप आपको अप्ने बारे आप याप कुछ बताना चाहेंगे रोभे का अभी तक अधित अच्छा स्परीश ना इसन्हाँ आप यहां आचके रोभे के तुछ? रोभे जिता हुआ है पर्लीबर आ प्राथ आप रहा हुआँ एक नम आना चाहिए, एक बार तो आना ही चलिए यह देखते हैं, आपको मैं दिखा दूँ यहां से है, हम रदी के बीचो बीच से बतुरा आ जिया है हम लोग बहुत चुके हैं, अलमोशन है, यह हमारा लोग्वेट टर्मिनल है, जो इसना 8 से इंड तक हाँ और चार्जें इसके 150 रूपीज है, दोनों साइड के, एक साइड को हम लोग आ चुके हैं, अब उसके बाद दूसरे साइड हम लोग को अपने दाएका जाने का, अब अच्छा लग रहा है, लोग हम लोग बहुत बड़ा अड़न्श्रस जो पार्ट था, वो निकल गया है और अब बस यहां पर मन्नी के दाशन बनेंगा, बस बने रगे वीडियो में यह देखिए, आत मिनट हो चुके हैं, आत मिनट तब हम लोग नहां बहुत हैं, यह उपन होंगे, और आप स्लो लेके गया है, काफी से ट्राई किया हैं यह तराची बात ही है, काफी अच्छा इनिशेटिव यह देखिया, रोगवेड टर्मिनल है यहां पर, यह आप तो गैंटॉप में मिलेगा, और यहां से धीरे धीरे इन लोगों ने स्लो किया है, कि लोगा कुछ तो है स्टार्ट और इंड जो है, तो आप स्लो रखेंगे, ताकि स्लोली स्लोली वे लोग उपर जाने की कोशिश कर रहे हैं, बहुत अच्छा एड़ेंचर दोस्तों एकदम आईए, मैं हाइली रिकमेंट रहे हैं, इकवा नमजा लेए, जो नहीं ड़ते हैं, उनके लिए बहुत ही बहतरी है, इनको बोलते हैं, कि नहीं भाई, मैंने मांट तो ही पिया, और मुझे डर क जीट है, वो एकदम आईए, आपको, आपकी डर के पठ जाईजी रोप रहे हैं, और अब हम लोग जा रहे हैं, ठीक है, दो टेंपल जा रहे हैं, टो यहाँ ‑‑ यहाँ पर दो मंदिर है, दो मंदिर हैं, दो वापस चले जाएंगे तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर जो रोड है वो काफी अच्छा दिख रहा है यह अभी रोड जो है प्रॉपर स्कूटी के लिए इन लोगों ने यहाँ बार आपको स्कूटी से आना है तो आपको 20 रुपे के राउन चार्ज जाएंगे अगर आप उससे थ्वरा सा बार्गेन करेंगे तो आपको डेर सो तक में आपको बोलेंगे कि आप डेर सो तक में दीजिए और आधे घंट मंदीर भूम के आईए तो आपको स्कूटी मिल जाएगा चाभी मिल जाएगा आप आनाम से जाकर आ सकते हैं और और फिर हम लोग अगर पैदल जाना चाहें तो पैदल चले जाएगे और मुझे लगता है कि देर सदना कोई मेनिंग नहीं बनेगा कि यह बहुत ही बगल में है तो चलिए हम लोग जाते हैं और फिर आपको में अपडेट रहता हूं यह देखिए मैं आपको थोड़ा सा इसका व्यू दिखाता और बहुत ही अच्छा है बहुत पॉजिटिव लग रहा है यहां आकर और मैं एकदम बोलूँगा आईए आकर देखिए आकर मजा लीजिए और इस मौसम का मजा लीजिए हम हैं अभी तो फिलहाल 19 मार्च हो रहे हैं 2022 में 2022 और बस देखते चाहिए आगे यह टेंपल है हम लोग टेंपल में जाएंगे और इसके और आगे फिटैड है फोटोग्राफी तो हम लोग यहां पर कैमरा बंद कर रहे हैं कैसा टेस्ट तो दोस्तो मैं आ गया हूं फिर से और ये है हमारा ब्रह्म पुत्रा नदी और ये है वो रूपवे जिससे हम लोग आए हैं ऊपर से काफी सेफ है अराम से आ सकते हैं और यहां से आप देख सकते हैं पूरा ब्रह्म पुत्रा नदी आपको दिखता है यहां से एकदम प्रॉपर दिखता है बहुत ही खुब सूरत दिख रहा है मौसम भी आप देख रहे हैं और यह है हमारा सामने गोहाटी ठीक और वहां से दोपे लेके वापस गुहाटी जाएंगे और बहुत खुब सूरत है दोस्तों बहुत ही बढ़िया जगा है एकदम आईए यह मौसम भी आप देख सकते हैं मौसम देख के ही आप बोल सकते हैं कितनी सुंदर जगा है आने वाली जगा है बिलकुल आईए और लु सबसे स्मॉलेश रिवर आईलेंड है दोस्तों और इसमें उमानंदा टेंपल है जो आप आराम से इसमें घूम सकते हैं बाइबोट अगर आप रोपे लेते हैं तो आप उपर उपर आ जाएगा और आप 360 डिग्री में वीडियो ले सकते हैं जो मैंने ले लिया और मैं आप आपको बाइबोट जाना है तो बाइबोट आपका अभी तो फिलाल नहीं है आप देख सकते हैं यह जो धारा है यह काफी तीव्र है जिसकी वज़ास से अभी चार से पांस दिन अभी इसको बंद रखा गया है और बारी शुरू हो चुकी है तो चलिए अब इस वीडियो म यह आपका सामने का छोटा साथ तापू माना जाता है कि अगर फुल हो जाए तो पुरा ब्रह्मकतन अगादे में अच्छा उपान आ जाएगा और गो आटे और मुस्ट दूस आ जाएगा बढ़ी जंदर ने भड़ता नहीं है तो यह एक तरह से आपको मुलिक है कितना देखे यह देखे यहां से जा रहा है ऐसे ही हम लोग गए थे और बस वीडियो बने रही है यह देखिए इसी तरह से हम लोग गए थे और इसी तरह से वापस आएंगे बस यह चोटा सा व्यू में आपको दिखा दिए